फ्रेंड्स अगर आप एक यूटीवर हो तो आपके लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है क्यूंकि आज की डेट में यूटूब ने भी एक मैसेज डाला है अपने क्रेटर चैनल पे और कहा है कि बहुत सारे यूटूब चैनल हैक हो रहे है और इस हैक से बशने के लिए आपको कौन-कौन से steps को follow करने है और security लगाना है जिससे आपका YouTube चैनल सेफ रहे आपकी email ID आपके password सारा कुछ hackers को पता न लग पाए इसके लिए कुछ security है जिसको आपको enable करना है उस चीज को मैं आपको इस वीडियो में पूरा शो करूंगा तो आप इस वीडियो को देखिएगा तो दोस्तों मैं हूं रंजे और आप देख रहे हमारा YouTube चैनल टेक्नो रंजे चैनल इस वीडियो में जो हम steps देखेंगे जो हम steps को follow करेंगे उससे बहुत हद तक आपकी channel safe रहेगी क्यूंकि दोस्तों एक चीजा सोचके देखो कि जो बंदा बहुत मेहनत करता है अगर एक YouTuber है जो मेहनत करके बहुत सारे वीडियो को subscriber को gain किया है बहुत सारे hurdles को create करते हुए अपने चैनल को monetize किया है और एक ऐसा व्यक्ति जो hackers बैठे हुए हैं वो आपको कुछ steps ना follow करने के कराण आपके channel को hack कर लेते हैं और सारा मेहनत आपका पानी में चल जाता है तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तों मैं पूरा का पूरा आपको computer पे कैसे steps को follow करते हैं कैसे security लगाते हैं और इस चीज को जरूर से जरूर अपने channel पे कर लीजिए और अपने email ID और password को protect कर लीजिए तो चलिए दोस्तों मैं आपको computer screen पे आपको full show करता हूँ आपसे request है कि अगर आप हमारे channel पे नए हैं तो subscribe कर लीजिए bell icon को press कर लीजिएगा future updates के लिए like share comment जरूर कीजिएगा सो फ्रेंड सबसे पहले आपने करना क्या है अपने कोई भी browser में आप वहां पे जाएए और अपने YouTube चैनल पे जाने के लिए YouTube को open कीजिए और side में जो आपको option ये pick जो लगा होगा यहां पे आपको यहां पे आप जाएए और जब आप क्लिक करेंगे यहां पे बहुत सारे option आ रहे हैं उसमें से सबसे पहले क्या करेंगे जो security लगेगा वो YouTube पे ही नहीं जिस Gmail ID को आप यूज कर रहे है actually Google के जितने भी account इस Gmail ID से चल रहे है उन पे सारों पर यह security अवलेवल हो जाएगा यह तो उसके लिए manage your Google account पे आप क्लिक कीजिए यहां पे उपर में options हो कर रहा होगा और जब आप जाएंगे तो Google account के जो dashboard है जहां पे आप वो मिलेगा वहां जाके आप यह setting कर सकते हैं उस इसमें से आप यहां देखेंगे security security पे जब आप जाएंगे यहां पे तो क्लिक करते ही security यह आपके security dashboard पे यहां पे आप देखिये दोस्तों यहां पे कुछ options है keep your account protected तो आप यह सारा कुछ देखेगा लेकिन जो main important चीज़े वो यह है signing in to Google अब इसमें क्या करना है आपने कि यहां पे two step verification जो है इसको हमेशा on रखना है जो कि मैंने पहले ही कर लिया है आप भी check कर लीजेगा अपने Gmail account का जो Google account है उसमें two step verification यह होग कि अगर आपका कोई भी Gmail ID से open करने की कोशिस करता है तो सबसे पहले आपके mobile पे वो code आएगा जिसको आपको accept करना होगा तो यह security बहुत बहतरीन है तो इसके लिए करने के लिए आप यहां पे click करेंगे जैसे ही आप click करेंगे आप यहां पे यह option मागएगा login करने के लिए आप यहां पे जब आप login के लिए देंगे और next करेंगे जो आप अपना password जो Google का है वो देखें आप यहां पे आगे move कीजिए तो दोस्तों यहां पे देखिए कि आपके पास यहां पे twist verification on है यहां पे अगर on नहीं होगा तो यहां पे turn on का option आजएगा अभी turn off का क्योंकि यहां पे जिस mobile से मैं open करता हूं उसका यहां पे चीज दिया हुआ है और हमेशा आप देखिएगा कि वहां पे जो आप अपना number mobile number दिये हैं वहां पे वह verification code जाएगा तो हमेशा यह mobile number अपना यहां पे इंटर करके रखिएगा दोस्तों और यह security आपका बहुत ही बैतरीन ह हो जाएगा तो दोस्तों यह सबसे important चीज है जो कि YouTube नहीं भी अपने आप जब आप open करेंगे studio को YouTube studio को तो वहां पे भी यह message सो कर रहा होगा कि please secure your account और वहां पे click का option देगा उसके थूर आप जाके वहां पे कर सकते हैं तो यह YouTube की कुछ बहुत ही important जानकारी था जो कि मैं आपके साथ share करना चाहता था तो यह video कैसा लगा और इसको आप share कीजेगा ताकि किसी का जो account है वो safe रहे, secure रहे और जिससे आपके मेहनत पे कोई problem ना हो future में तो यह security ज़रूर ले लिजिए तब तक के लिए दोस्तों thanks